आप पंडित जी होना? नहीं बेटा मैं पंडित नहीं हूँ लगता है आप खलत जगह आ गया हो यह खलत जगह है? नहीं जगह तो सही है आप खलती से आ गया हो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या है फिर? मस्जिद है अल्ला का दर्बार यहां क्यों होता है जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हैं वैसे ही मस्जिद में अल्ला की अभादत करते हैं आप कौन हो मैं यहां का मौलवी हूँ मौलवी मतलब जैसे मंदिर में बंडित होते हैं वैसे मस्जिद में मौलवी होते हैं तो आप दोनों सीम हो? हाँ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं? तुम्हारा काम मंदिर में ही हो सकता, यहाँ नहीं. क्यों? मंदर और मस्जिद में क्या फर्क है? तुम किस भगवान को मानते हो? शेव जी. तो शेव जी की पूजा करने के लिए, अनुमान मंदिर जाते हो क्या? नहीं न, यहीं फर्क भगवान और अल्ला में है. लेकिन मम्मी कहती है, कि सारे भगवान सीम है. वैसे अल्ला कितने है? अल्ला तो एक यह रिखा. तो आप इतनी शौर के सो, कि भगवान और अल्ला सीम है. जिसे मेरा नाम राहुल है, मम्मी में इनको तिक्कू बलाती है. पापा, इनको रॉकी बलाती है. मेरे दोस में को राहु बलाती है. लेकिन हो तो में कि राहुल वैसे ही शिवजी, अल्ला, हनुमान सब सीम है. लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते हैं. अल्ला से मस्जिद में मिलते हैं. ने, अल्ला तो सारे जहान में मिलते हैं. इस सड़क पे? हाँ. मॉल में? हाँ. सबसी बजार में? हाँ मंदिर में भी हाँ भाया तो फिक मज़ूद में भावान क्यों नहीं है जाए अगर मैं आल्लास कुछ ममना चाहू क्या वो मेरी बाद सुनेंगे बिलकु बिलकु तो अगर आगा मेरी बाद सुनेंगे तो आप रही बादा